हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class7 की आपकी इंग्लिश की worksheet नंबर 25। डेट है आपकी 23 December 2020। सबसे फर्स्ट आपका एक क्वेश्चन दिया गया है कि look at the following picture carefully and read out the words given against them. तो यहाँ पर कुछ आपकी पिक्चर्स दी गई हैं और उसके साथ कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, जैसे हैप्पी। हैप्पी को हम ग्लैड भी पढ़ते हैं कभी-कभी, मतलब यूज़ करते हैं इस वर्ड को। फियर की जगह हम कभी-कभी स्केयर भी यूज़ करते हैं। फैट की जगह हम कई बार ओबीस वर्ड भी यूज़ करते हैं। सेड की जगह हम कई बार ग्लूमी वर्ड भी यूज़ करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन बी दिया गया है आपका, in the following set of words pick out the two which have same और ऑलमोस्ट सेम मीनिंग। तो यहाँ पर जो आपके वर्ड्स के सेट दिए गए हैं ए बी सी डी करके, तो इसमें दो वर्ड्स आपके ऐसे हैं जिनका जो मीनिंग है वो बिल्कुल एक जैसा है। ठीक है, तो हम उसको सर्कल कर लेते हैं। जैसे सबसे फर्स्ट हम एक एक करके मीनिंग भी देखते हैं। जैसे एंग्री का मतलब होता है आपका गुस्सा, डिलाइट का मतलब होता है आपका आनंद या फिर बहुत ज़्यादा खुश होना, स्मूथ का मतलब होता है आपका चिकनी, और जॉय का मतलब होता है आपका हर्ष। तो यहाँ पर डिलाइट और जॉय इन दोनों की ऑलमोस्ट सेम मीनिंग निकल रही है। ठीक है, तो फर्स्ट में हमारा डिलाइट और जॉय दोनों का ही मतलब कहीं ना कहीं खुश होना है। सेकंड है आपका ब्रेव। ब्रेव का मतलब होता है बहादुर, क्लेवर का मतलब होता है चालाक, बोल्ड का मतलब होता है आपका साहसिक यानी जो साहस वाला होता है, और डल का मतलब होता है आपका कुंठित। तो यहाँ पर ब्रेव और सेकंड आपका बोल्ड, इन दोनों की मीनिंग ऑलमोस्ट सेम निकल रही है हमारी। ठीक है, तो सेकंड में हमारा ब्रेव और बोल्ड आ जाएगा। उसके बाद है आपका सी की फर्स्ट है उसमें आपका रिफ्यूज़। रिफ्यूज़ का मतलब होता है मना कर देना, एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना, डील का मतलब होता है सौदा, और डिनाई का मतलब होता है आपका मना करना। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा रिफ्यूज़ जो वर्ड है और जो डिनाई वर्ड है, इन दोनों की जो मीनिंग है वो ऑलमोस्ट सेम है। ठीक है, उसके बाद डी है आपका हॉप। हॉप का मतलब होता है आपका कूद। उसके बाद है आपका टग, जिसका मतलब होता है खिंचाव, पुल, पुल का मतलब खींचे, और नैप का मतलब होता है नापना। तो यहाँ पे आपका जो टग वर्ड है, ठीक है, और जो सेकंड है पुल, इन दोनों का मतलब कहीं ना कहीं खींचना होता है, तो ये दोनों हमारे सेम हो जाएंगे। ओके, तो फर्स्ट में डिलाइट और डिलाइट एंड जॉय, सेकंड में आपकी ब्रेव एंड बोल्ड, थर्ड में रिफ्यूज एंड डिनाई, एंड फोर्थ में आपका टग एंड पुल। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है सिनोनिम कि ये सारे जो वर्ड हमने अभी पढ़े ये सिनोनिम्स होते हैं। ठीक है, जिनके जो मीनिंग होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम होते हैं। तो अ वर्ड और phrase that means exactly और nearly the same as another word और फ्रेज इज कॉल्ड सिनोनिम। तो ऐसे वर्ड्स को जिनके जो मीनिंग्स होते हैं, जो वर्ड्स होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम होते हैं, तो इन्हें हम सिनोनिम्स कहते हैं। ठीक है, नोट दिया गया है a word can have more than one synonym, किसी एक वर्ड के एक से ज़्यादा सिनोनिम्स भी हो सकते हैं। Here is a list of some more synonyms. तो यहाँ पर कुछ और आपके सिनोनिम्स दिए गए हैं, जैसे गुड का आपका वेल होता है, इंजॉयमेंट का आपका फन भी होता है, कलेक्ट का गैदर, एंगर का वर्थ, फास्ट का क्विक, क्लोज का सट। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन सी दिया गया है आपका कि choose the synonym of the underline word in the given sentences. यहाँ पे जो आपका अंडरलाइन वर्ड्स हैं उसकी हमें सिनोनिम चूज़ करने हैं। जैसे फर्स्ट है आपका Alka is an intelligent girl, तो इंटेलिजेंट का जिसका मतलब होता है आपका बुद्धिमान, तो इसकी जगह आप कौन सा वर्ड यूज़ कर सकते हैं, ब्रिलियंट, ब्रेव, रिच और फेमस की जगह तो हम ब्रिलियंट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट में आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सेकंड है my mother gave me a very beautiful dress, तो यहाँ पर आप ब्यूटीफुल की जगह क्या यूज़ कर सकते हैं, हम प्रिटी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगली, ब्राइट और डल तो नहीं कर सकते क्योंकि अगली का मतलब आपका बदसूरत हो गया, ब्राइट का मतलब आपका चमकना हो गया, ठीक है, और डल का मतलब आपका कुंठित वगैरह हो गया, तो pretty, pretty is the correct answer. Third question है आपका हेमा's पेरेंट्स आर रिच, तो रिच की जगह हम और कौन सा वर्ड यूज़ कर सकते हैं, तो वेल्थी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन है आपका I will finish my assignment tomorrow, tomorrow, तो फिनिश की जगह आप क्या कंप्लीट यूज़ कर सकते हैं, स्टॉप, फॉलो या फिर परफॉर्म, ये तीनों तो नहीं होंगे, मतलब इनकी मीनिंग इससे नहीं मैच कर रही है, तो जो कंप्लीट है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट में ब्रिलियंट, सेकंड में प्रिटी, थर्ड में वेल्थी और फोर्थ में हमारा कंप्लीट, ओके। उसके बाद डी है आपका question, fill in the blanks with appropriate letter to form synonym of the given word. तो यहाँ पर जैसे बिग है तो बिग में यहाँ पर एक देखिए ह्यूज वर्ड देना है यहाँ पर, तो लेकिन आपका फिल इन द ब्लैंक्स दिया है, इसे हमें फिल करना है। जैसे फर्स्ट है आप यहाँ से कर सकते हैं, बिग का आप एच यू जी ई, ठीक है, ह्यूज लिख सकते हैं। वेकेंट का आप एम्पटी लिखते हैं यानी कि खाली। इल का आप सिक लिख सकते हैं यानी बीमार। क्विक का आप रैपिड लिख सकते हैं। फूल का आप इडियट लिख सकते हैं। क्लीन का आप टाइडी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप इसे यहाँ से फिल कर लेना, ओके।